हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में हम लोग सॉल्व करेंगे हिंदी लैंग्वेज का प्रैक्टिस सेट। पूरे 50 प्रश्नों का हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप लोग पिछली क्लासेस को नहीं देखें तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। प्ले लिस्ट में आपको हर सब्जेक्ट की एक एक क्लासेस मिल जाएंगी। इन क्लासेस की फ्री में पीडीएफ भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं हमारे Telegram Channel से। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको Telegram Channel की लिंक मिल जाएगी। कुछ भी आपके मन में डाउट है तो आप लोग Instagram पर भी हमें फॉलो करके वहाँ पर आप लोग डायरेक्ट बातें हमसे कर सकते हैं एंड कमेंट बॉक्स में भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। अगर इस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप लोग जाके देख सकते हैं, यानी कि अगर आप लोग 2022 वाला फॉर्म डाले थे, आपको कॉलेज नहीं मिला था तो आपका पैसा कब तक वापस होगा तो जाके देख सकते हैं। इन वीडियोस को भी जाके देख सकते हैं, सरकारी सीट कैसे लें। अगर आप लोगों को चाहिए एक साथ मटेरियल पीडीएफ में तो ये crash course आप हमारा ज्वाइन कर सकते हैं। इस crash course में आपको Hindi, GK, reasoning subject ability के 5000 से ज़्यादा टॉपिक वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। 10 ईयर के प्रीवियस पेपर्स भी आपको देखने को मिलेंगे। यह crash course सभी वर्गों के लिए है, बहुत ही कम पैसों में आपको मिल रहा है। B.Ed entrance exam का पूरा मटेरियल एक सौ उनचास रुपये में आपको मिल रहा है। कैसे परचेज करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक होगी, उस लिंक पर आपको क्लिक करना है। नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आपसे पूछा जाएगा। उसके बाद एक सौ उनचास का पेमेंट करना है। जैसे ही आपका पेमेंट सक्सेस होगा, डाउनलोड का ऑप्शन है, डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है, सरकारी सीट लेने में, बेहतरीन अंक लाने में ये crash course बहुत ही हेल्प करेगा। तो चलिए यहाँ पे डेली क्लासेस का टाइमिंग आप सभी लोग देख सकते हैं। क्लास को स्टार्ट करते हैं। सभी को एक बार फिर से गुड आफ्टरनून। सभी लोग वीडियो को लाइक करके शेयर कर देंगे। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है, विद्वान का स्त्रीलिंग शब्द आपको बताना है। बताएं सभी लोग, विद्वान का स्त्रीलिंग क्या हो जाएगा? आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो वीडियो को रोक भी सकते हैं आप लोग। ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। विद्वान का स्त्रीलिंग शब्द क्या होगा? विदुषी हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? विदुषी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, कौन सा व्यंजन नासिक्य है? कौन सा व्यंजन नासिक्य है बताएं सब लोग। 52 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं, बट सभी लोग हर क्वेश्चन का जवाब ज़रूर से ज़रूर दिया करें। ठीक है, और ये एक जो क्लास हुई थी हिंदी टॉपिक वाइज की, उस क्लास में क्वेश्चंस मैं करवा दिया हूँ। ठीक है, अगर आप लोग टॉपिक वाइज वाली क्लास को नहीं देखें तो आप लोग जाके देख सकते हैं। तो देखिए, जो <clears throat> वर्ग के जो पंचमा अक्षर होते हैं वो आपके नासिक वर्ण होते हैं। जैसे ना हो गया आपका, ठीक है, अंगा हो गया आपका, ठीक है, इया हो गया आपका, अड़ा हो गया आपका, एंड आपका ना हो गया, ठीक है, माँ हो गया। इन सभी के उच्चारण स्थान नासिक से होते हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा। का का उच्चारण स्थान किससे होगा? कंठ से होगा। ठीक है, खा का भी किससे होगा? खा का भी कंठ से होगा। धा का उच्चारण स्थान किससे होगा? धा का, धा का उच्चारण स्थान होगा दंत से। किसका होगा? दंत से होगा। ठीक है, तो उच्चारण स्थान से एक प्रश्न आपके एग्जाम में फिक्स है। ठीक है, चलिए, वर्तनी की दृष्टि से जो है आपको सही शब्द आपको बताना है। आशीर्वाद यहाँ पे लिखा हुआ है तो शुद्ध शब्द कौन सा है आशीर्वाद का, ये आपको बताना है।
2023 में बेहतरीन अंकों के साथ अगर आपको बीएड करना है, सरकारी कॉलेज लेना है, 10,000 सीट में एक सीट पक्की करनी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल से आपको निश्चित मदद मिलेगी। जो भी B.Ed entrance exam की अपडेट है वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। 53 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। आशीर्वाद ये आपका बिल्कुल शुद्ध है, ठीक है। बाकी ये आपका अशुद्ध है, ये आपका अशुद्ध है, ये आपका अशुद्ध है। जब शुद्ध व अशुद्ध वर्तनी की जब क्लास होगी उसमें मैं पूरा करवा दूंगा, जो जो एग्जाम में ज़्यादा पूछे जाते हैं वही करवा दूंगा, उससे बाहर आपका एक भी प्रश्न एग्जाम से नहीं आएगा, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है वायु का पर्यायवाची नहीं है? बताएं, वायु का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? बताएं सब लोग, कौन सा वायु का पर्यायवाची नहीं है? देखिए इसमें अनिल हो गया, मारुत हो गया, वात हो गया, ये शब्द क्या है? वायु के पर्यायवाची हैं। अनल जो है आपका अग्नि का पर्यायवाची है। किसका पर्यायवाची है? अग्नि का पर्यायवाची है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, अग्नि का। चलिए बी करेक्ट हो गया। चलिए हर्ष का विलोम बताएं। हर्ष का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा सभी लोग। हर्ष का विलोम क्या होगा? हर्ष का विलोम क्या हो जाएगा बताएं सभी लोग, हर्ष का विलोम क्या होगा? तो हर्ष का विलोम हो जाएगा विषाद। क्या हो जाएगा? विषाद हो जाएगा। 55 का ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स अगर आप लोग 50 में से 20 प्रश्न भी सही करते हैं तो आपकी हिंदी लैंग्वेज की तैयारी बहुत ही अच्छी है। एग्जाम में कम से कम 40 प्लस क्वेश्चंस करेक्ट करके आप लोग आएंगे। और अभी तो तैयारी करने का पर्याप्त समय है और अभी से जुट जाएँ। सरकारी सीट लेना है तो 10 फरवरी से फॉर्म स्टार्ट हो रहा है, 1 फरवरी को इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। चलिए, जो तीनों काल देखता हो उसके लिए शब्द क्या होगा? जो तीनों काल देखता हो उसके लिए शब्द क्या होगा? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। जो तीनों काल देखता हो त्रिकालदर्शी हो जाएगा उसके लिए शब्द, ठीक है। बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, ढेर सारा मक्खन किस विशेषण का उदाहरण है? ढेर सारा मक्खन किस विशेषण का उदाहरण है? ढेर सारा मक्खन किस विशेषण का उदाहरण है? तो ये अनिश्चित परिणामवाचक विशेषण का उदाहरण है। डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, किसी शब्द के पूर्व लगा कर उस शब्द का अर्थ बदल देते हैं या उसमें विशेषता उत्पन्न कर देते हैं, क्या कहलाता है? उपसर्ग या प्रत्यय या सर्वनाम या समास। किसी शब्द के पूर्व लगाकर उस शब्द का अर्थ बदल देते हैं, उसमें विशेषता उत्पन्न कर देता है, उपसर्ग होता है आपका, ठीक है। ऑप्शन इसका जो आपका ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उपसर्ग प्रत्यय से 100% आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। चलिए, किसी गुण, दशा, स्वभाव या कार्य का बोध कराने वाला शब्द कहलाते हैं क्या? व्यक्तिवाचक संज्ञा या जातिवाचक संज्ञा या भाववाचक संज्ञा या समूहवाचक संज्ञा। 59 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। किसी गुण, दशा, स्वभाव या कार्य का बोध कराने वाला शब्द कहलाता है भाववाचक संज्ञा कहलाता है। ऑप्शन इसका जो आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। गुण आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, अगला प्रश्न, अनुराग के फल खरीदे में कौन सी क्रिया है? अनुराग के फल खरीदे में कौन सी क्रिया है? सिक्सटी का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। अनुराग के फल खरीदे में कौन सी क्रिया है? इसमें आपकी क्रिया है सकर्मक क्रिया है। सिक्सटी का जो है आपका बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से एक लोक वक्ति की विशेषता है, बताएं। सिक्सटी वन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। इसका प्रयोग प्रायः अन्योक्ति अथवा अप्रस्तुत व्यंजना के लिए होता है, यही आपका सही है, ठीक है। एक लोकोक्ति की विशेषता है, ठीक है। चलिए, हथेली पर सरसों उगाना मुहावरे का अर्थ क्या है? हथेली पर सरसों उगाना मुहावरे का अर्थ क्या है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है और दो नंबर बिल्कुल फ्री का है, दो नंबर बिल्कुल फ्री का है, तो फ्री करें दो नंबर अपना। हथेली पर सरसों उगाना। देखिए प्रश्न जब भी पढ़ा करें आप लोग अच्छे से पढ़ा करें, दो बार प्रश्न को जरूर से जरूर पढ़ा करें, उसके बाद चारों ऑप्शन को देखा करें, चारों ऑप्शन को देखा करें आप लोग, फिर अपना जवाब दिया करें फाइनल। हथेली पर सरसों उगाना, परिश्रम करना, असंभव कार्य करना, बहुत अधिक प्रयत्न करना या दृढ़ संकल्प करना। परिश्रम करना होगा नहीं, असंभव कार्य मतलब हथेली पर भाई सरसों उग ही नहीं सकती तो असंभव कार्य करना हो जाएगा। 62 का आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वीडियो को आप लोग लाइक नहीं करते हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करो और शेयर भी कर दिया करो। कुछ भी डाउट्स हैं Instagram पे फॉलो करके वहाँ पे डीएम कर सकते हैं आप लोग, हमें व्हाट्सएप पे भी मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर है seven nine zero five six three two five double three पे आप लोग हमें व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। बताएं इसमें ऋषो स्वर है कौन सा? अ हो जाएगा आपका, ठीक है, डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, निम्नलिखित में से संयुक्त स्वर कौन सा है बताएं। संयुक्त स्वर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। संयुक्त स्वर बताएं कौन सा है इसमें भाई। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो वीडियो को रोक भी सकते हैं आप लोग, बट सभी लोग हर क्वेश्चन का जवाब ज़रूर से ज़रूर दिया करें ताकि मैं जान सकूं आप लोगों का स्कोर क्या जाता है और कितने क्वेश्चंस आप लोग सही करते हैं अभी। तो देखिए संयुक्त स्वर जो होते हैं वो चार होते हैं, ए होता है, ए होता है, ओ होता है, औ होता है, ठीक है, जो कि इसमें ऑप्शन में कहीं नहीं दिया गया है तो आप लिख लीजिए, अलग से लिख लीजिएगा। ए होता है आपका और ए होता है और आपका ओ होता है और आपका औ होता है, ये चार होते हैं, ठीक है। चलिए अलग से नोट कर लीजिएगा। चलिए आगे चलते हैं। संयुक्त स्वर पूछे तो चार होते हैं आपके, ठीक है। आगे चलते हैं। प्रत्येक शब्द समूह में चार चार शब्द दिए गए हैं, इनमें से तीन के अर्थ समान है, एक शब्द बेमेल है, बेमेल शब्द का चयन करें। एक दूसरे के मतलब पर्यायवाची है तो एक कौन सा इसमें भिन्न है ये आपको बताना है।
बताएं सब लोग। तो देखिए अमृत हो गया, सुधा हो गया, पीयूष, ये एक दूसरे के पर्यायवाची हैं। लोचन जो है आपका ये नेत्र का यानी कि आंख का पर्यायवाची है, ठीक है। तो डी आपका इसमें बेमेल था। उसी प्रकार इसमें बताना है आपको कौन सा बेमेल है। सुमन हो गया, कुसुम हो गया, पुष्प हो गया, ये एक दूसरे के पर्यायवाची हैं। चमन इसमें आपका अलग है, ठीक है। चलिए सड़सठ से अड़सठ तक में आपको विलोम शब्द का चयन करना है। समिस का विलोम क्या होगा? समिस का विलोम क्या हो जाएगा? निरामिष हो जाएगा, ठीक है। ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वह का क्या हो जाएगा विलोम शब्द? वह का, वह क्या हो जाएगा? आय हो जाएगा, ठीक है। डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उनहत्तर से सत्तर तक में आपको समास बताना है। चंद्रशेखर में समास कौन सा है? बताएं सब लोग। चंद्रशेखर में समास। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो वीडियो को रोक भी सकते हैं। तत्पुरुष समास या बहुव्रीहि समास या कर्मधारय है या द्विगु समास है, तो इसमें आपका बहुव्रीहि समास हो जाएगा, ठीक है। चलिए चंद्र है शिखर जिसके यानी कि शिव, सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, रात दिन में समास कौन सा है? बच्चों वाला प्रश्न है, बीच में योजक चिन्ह लगा हुआ है तो द्वंद्व समास आपका हो जाएगा, ठीक है। ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है सदैव एक वचन रहता है? वह शब्द बताएं जो सदैव एक वचन में रहता है। देखिए इसमें आंसू बहुवचन में होता है, लोग और दर्शन ये सब बहुवचन में होते हैं, ठीक है। जनता आपका सदैव एक वचन में रहता है, ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कारण कारक की विभक्ति है, कारण कारक की विभक्ति बताएं इसमें। कारण कारक की विभक्ति है, बताएं। कारण कारक की विभक्ति है से के द्वारा हो जाएगा, ठीक है। बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सही शब्द कौन सा है इसमें? शुद्ध शब्द बताएं इसमें। ये आपका अशुद्ध है, ये आपका अशुद्ध है, ये आपका अशुद्ध है, सिंह आपका इसमें शुद्ध शब्द है, ठीक है। चलिए जलवायु में कौन सा समास है बताएं। जलवायु में समास बताएं सब लोग, जलवायु में कौन सा समास है? द्वंद्व समास हो जाएगा। 74 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए कोई कुछ कहे हमें क्या में सर्वनाम है? कोई कुछ कहे हमें क्या में सर्वनाम है?
तो देखिए कुछ आ जाए तो उसमें आपका अनिश्चयवाचक होगा, ठीक है, ये आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए प्रश्नों के प्रत्येक वर्ग में दिए गए चार विकल्पों में से शुद्ध वाक्य का चयन करना है। दो देख सकते हैं वाक्य और यहाँ पे और वाक्य देख सकते हैं। तो बताइए इसमें शुद्ध वाक्य कौन सा है। तीन नगरों का नाम बताइए, तीन नगर के नाम बताइए, तीन नगरों के नाम बताइए, ये आपका सही है, ठीक है, यही आपका शुद्ध वाक्य है। उसी प्रकार इसमें बताना है कौन सा शुद्ध वाक्य है। इसमें आपका ये वाला शुद्ध वाक्य है, ठीक है, 77 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए संधि विच्छेद आपको बताना है। सच्चिदानंद में संधि विच्छेद कौन सा है? सतधन चित धन आनंद, इसमें संधि पूछे तो व्यंजन संधि आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए यशोदा का संधि विच्छेद बताएं। यशोदा का संधि विच्छेद क्या होगा? यशः धन दा हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन इसका सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। विसर्ग संधि का उदाहरण है यशोदा आपका, ठीक है। चलिए निम्नलिखित शब्दों में से पर्यायवाची चुनिए। मछली का पर्यायवाची बताएं, इसमें मछली का पर्यायवाची बताएं सभी लोग। मीन आपका मछली का पर्यायवाची है, ठीक है, अच्छा प्रश्न था। चलिए आगे चलते हैं, पति का पर्यायवाची बताएं। पति का भाई पर्यायवाची बताएं इसमें सभी लोग। आर्य हो जाएगा, ठीक है, बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वीडियो को लाइक कर दो सभी लोग और चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लो सभी लोग। चलिए इसमें बयासी से तिरासी तक में आपको जो है सही विकल्प का चयन करना है लोकवक्ति का। जैसे एक तवे की रोटी क्या छोटी क्या मोटी, इसका अर्थ बताना है आपको। अच्छे से प्रश्न को पढ़िए। एक तवे की रोटी क्या छोटी क्या मोटी, इस लोकवक्ति का जो सही अर्थ होगा कि सब लगभग एक समान होना, ठीक है, डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए ऊँट के ऊँट को निगल लिया और दुम को हिचके, इसका सही अर्थ क्या होगा? ऊँट को निगल लिया और दुम को हिचके, इसका सही अर्थ होगा बड़ी विपत्ति को स्वीकार करना और साधारण बात का संकोच करना, ठीक है, डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए चौरासी से पचासी तक में आपको जो है संधि का चयन करना है। षडानन में संधि कौन सी है?
षडानन में संधि बताना है आपको, व्यंजन संधि है, ठीक है, ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। धर्मात्मा में संधि बताना है, धर्मात्मा में बताएं सब लोग, धर्मात्मा में संधि कौन सी हो जाएगी? धर्मात्मा में संधि बताना है आपको, स्वर संधि है, ठीक है, ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए नीचे दिए गए वाक्यांशों के लिए सही शब्द का चयन करें। जिस बीमारी का ठीक होना संभव ना हो उसके लिए शब्द क्या होगा? जिस बीमारी का ठीक होना संभव ना हो उसके लिए शब्द क्या होगा? कुछ भी डाउट से कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं सभी लोग, सभी लोगों को जवाब दूंगा मैं। जिस बीमारी का ठीक होना संभव ना हो उसके लिए शब्द होगा असाध्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा? असाध्य। चलिए, जिस पर विजय प्राप्त कर ली गई हो उसके लिए शब्द क्या होगा? जिस पर विजय प्राप्त कर ली गई उसके लिए शब्द क्या होगा? विजित, ठीक है। चलिए, दिए गए वाक्यों में रेखांकित शब्दों की शुद्ध वर्तनी का चयन करिए। पूजनीय पिता जी को जो है सादर प्रणाम, पूजनीय का शुद्ध रूप क्या होगा? देखिए पूजनीय का ये वाला शुद्ध रूप है, पूजनीय होता है, ठीक है, ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए ज्ञानेंद्रिय का शुद्ध रूप बताएं, जो अंडरलाइन है उसी को बताना है आपको। ज्ञानेंद्रिय का शुद्ध रूप कौन सा हो जाएगा? ये हो जाएगा ज्ञानेंद्रिया, ठीक है, ये वाला आपका, ठीक है। चलिए शुद्ध अशुद्ध से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यथाशक्ति में समास बताएं, यथाशक्ति में समास बताएं कौन सा है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। यथाशक्ति में समास कौन सा हो जाएगा? अव्ययीभाव समास हो जाएगा। नब्बे का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए इनमें से एक शब्द घोड़े का पर्यायवाची शब्द नहीं है, कौन सा नहीं है घोड़े का पर्यायवाची, ये आपको बताना है। इक्यानवे का जवाब देने का प्रयास करेंगे। इसमें सैंधव हो गया, तुरंग हो गया, घोटक हो गया, ये सब घोड़े के पर्यायवाची हैं। इसमें अश्म आपका घोड़े का पर्यायवाची नहीं है। इक्यानवे का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बताएं कौन सा शब्द सिंह का पर्यायवाची है? सिंह का पर्यायवाची है बताएं कौन सा? अंतक, मृगांक, सिंधुर या पंचानन। पंचानन है आपका, ठीक है। बानवे का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जिस समास के दोनों ही पद प्रधान हो उसे कहते हैं क्या? द्वंद्व समास कहते हैं, और बीच में योजक चिन्ह लगा हो, ठीक है, जैसे माता पिता, रात दिन, भाई बहन, ठीक है। चलिए शब्द गर्मजोशी का समानार्थी शब्द चुनिए। गर्मजोशी का समानार्थी शब्द चुनना है आपको। गुस्सा हो जाएगा, क्या हो जाएगा? गुस्सा हो जाएगा। सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सही संधि विच्छेद का चयन करें, इसमें कौन सा सही संधि विच्छेद है बताएं। तन्मय का ये वाला है, तम धन आय, ठीक है, बी वाला आपका बिल्कुल सही संधि विग्रह था। निम्न में से तत्सम शब्द का चयन करें आप लोग इसमें।
निकृष्ट आपका तत्सम शब्द है, ठीक है, डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और 50 में से आपकी जितने भी प्रश्न सही हों कमेंट बॉक्स में नाम स्कोर जरूर आप लोग बताइएगा। चलिए कृष्ण का पर्यायवाची शब्द बताइए इसमें, कृष्ण का पर्यायवाची शब्द बताइए सभी लोग। और डेली क्लास को ज्वाइन करें, अभी से तैयारी स्टार्ट कर दें, 100% आपको सरकारी सीट मिलेगी। बस एक, एक विश्वास के साथ जुड़े रहें हमारे चैनल से। पिछली बार हमने बहुत ही अच्छा रिजल्ट दिया है, बहुत सारे लोग हमारे चैनल से पढ़कर अपना जो एडमिशन है सरकारी कॉलेज में लिए हैं। आप लोग वीडियोज़ जाके देख सकते हैं, फीडबैक देख सकते हैं कमेंट बॉक्स में। कृष्ण का पर्यायवाची शब्द चुनिए, केशव हो जाएगा, ठीक है, ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। गीतांजलि किसकी रचना है? गीतांजलि जो है किसकी रचना है बताएं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा। गीतांजलि किसकी रचना है? रविंद्रनाथ टैगोर जी की है। 98 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। गोदान हाई स्कूल से पढ़ते चले आ रहे होंगे, गोदान किसकी है? गोदान बताएं किसकी है? मुंशी प्रेमचंद की है, ठीक है, स्टार लगा के इसको भी नोट कर लीजिएगा, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। सही शब्द चुनना है आपको, इसमें सही शब्द चुनना है। 100 लास्ट क्वेश्चन, तो श्रृंगार ये बिल्कुल शुद्ध शब्द है, ठीक है, बाकी ये उत्सव, अभिन्न, ये उपरजीत, ये आपको अशुद्ध है। सो फ्रेंड्स, यह था आपकी आपके हिंदी लैंग्वेज के टॉप 50 क्वेश्चंस, 100 नंबर की क्लास थी, ठीक है। 50 में से जितने भी क्वेश्चंस आपके करेक्ट हुए हों कमेंट बॉक्स में नाम स्कोर जरूर देगा। और ऐसी डेली क्लासेस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। कुछ भी डाउट्स हैं इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम आईडी की लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। चलिए क्लास के बारे में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि अगली जो क्लास हो, अगली जो अपडेट हो वो आपको मिल सके। Thank you so much.